नमस्कार दोस्त अब हम आपके रहे लाए हैं सेलिब्रिटी न्यूज साई ने खोले गुम है किसी के प्यार से जुड़े राज बताया उनके रोने पर क्या बोलती है माँ गुम है किसी के प्यार शो में सबकी चहेती साई सिर्फ दर्शकों की ही नहीं बल्कि अपने घरवालों से भी परिशान है आईशा सिंग ने बताया कि उनके रोने पर मां का क्या रियाक्शन होता है वहीं अपनी भतीजी से भी जुड़ा एक किसा बताया गुम है किसी के प्यार में स्टीजल स्टार्ट प्लस के टॉप शो में से है लंबे समय से इसने दर्शकों को बांद कर रखा है आईशा सिंग ने शो में सई का किरदार निभाया है उनको दर्शकों का काफी प्यार मिलता है इतना ही नहीं उनके घर के लोग भी उनसे शो के स्पॉयलर पूछते हैं और आईशा उन्हें कुछ भी नहीं बता दी एक इंटर्व्यू के दरान आईशा सिंग ने कई इंटरेस्टिंग बातें बताए सीन देखकर डर गई भती जी आईशा सिंग से रिल गुर्म है किसीप के प्यार में लीड अक्टरिस में से हैं वह विराट के एक्स वाइप साई का किरदार निभा रही हैं जूम चैनल को दिये इंटर्व्यू में आईशा सिंग ने शो और अपने परिवार से कई जुड़े हुए राज खोले आईशा ने बताया कि उनके पेरेंस आगरा में रहते हैं वह मुंबई में उनने शो के एक सीक्विंस से जुड़ा मज़ेदार किस्सा भी बताया को लग गई घर पर रो पड़ती है मां आईशा बताती है कि तब उने समझ आया की इमोशनल सीन्स का उनके परिवार पर क्या असर पड़ता है उन्होंने बताया कि एक बार जब उनकी शो में रोना था टीवी पर या देखकर उनकी माँ घर पर रो रही थी बाद में उनकी मांने बोला था कि इतना मत रोया करो स्पॉयलर पढ़ने में आता है मज़ा गुम एकिसी के प्यार में आगे क्या होने वाला है यह जाननेके उटसिक्ता हर किसी को हortsती है आईशा ने बताया कि उनके घरवाले भी उनसे पूछते रहते हैं इस बात पर वह जवाब देती है कि उन्हें स्क्रिप्ट तुरंट मिलती है इसलिए पता नहीं होता हाली में जब बस एक्सिडेंट वाला सीन था तब भी उनके घरवाले पूछ रहे थे कि विराट किस को बचाएगा आईशा ने बताया कि लोग शो को लेकर जो स्क्वाइलर देते हैं उन्हें वो पढ़ने में बहुत मज़ा आता है तो ये थी सेलिबरिटी न्यूज सीरियल गुम है किसी के प्यार में की हिरोईन आईशा सिंग को लेकर ऐसे कई और सेलिबरिटी न्यूज लेकर हम फिर हाजिर होंगे आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने कमेंस जरूर शेयर कीजिए धन्यवाद